मेरी संगत पोच सोच दिन राती, मेरा करम को टिलता जानम कुमवाती सद्कुरुवदाजी महराजी ने क्या है कि अकाल पुर्ख वहगरू कि जो तेरी बचार तरा है, सारे अनू एक देखन दी, बराबरता दी देखन दी, कि अपने समाज दे और अपने दुखांदा निपटारा करन दे लई, और दूसरे आँ दे बराबर अपने समाज नू लेउन दे लई, सत्कुरु रवदाजी महराज किसे डेरे ते नहीं गए, किसे पीरा दी जगाते जाके मत्णी टेक किया है, उननने किसे देवी देवते दी शर्न बिच नहीं गए, जहां जोगियां दे डेरे यां ते नहीं गए, ते उननने जेकर बेंती किती है, जह सहारा लेा है, ता उसा काल पुर्ख वहगरू प्रमेशर दाले है जीवन चल रहा है तार्ती दे उत्ते द्राखत ने, खोर पशू ने, पांची ने, मनोख ने इनना दे अंदर जो जीवन है चल रहा जो ए तुर देने, फिर देने, बोल देने पांची उडारियां पर देने, द्राखत हरे परे सानु दखाई देने, उनना फोल लग देने उनना फाल लग देने ए सारा जो जीवन लाओ है ए उसा काल पुर्ख वहगरू परमेशर दी सारे आंदे अंदर तड़ करही है साथ गुरू उर्वदाहजी महराजी कहें देने के तुम ही एनना जीवन देन वाड़ा है मेरी हरो बेपत जन करो सभाई ए जो मैं लड़ाई लड़न जा रहे हैं अपने समाज दे लई बरभरता दी उननना दे हकां दी इदे विच जो आउन वालियां रकाबता हान उनननु धूर करो जो गुरू गुरांट साहिव दे विच चारन शावदा हूदा है इदे अर्थ असी पैरा तो नहीं करने हान गुर्के चारन रिदे में तारो इदे जी असी अर्थ पैर करांगे हुन हिर्दे दे विच पैर के में रखे जा सके देने आज दे मास दे पैर ने इनननों से बढ़ के अपने हिर्दे दे विच रखांगे समाज दे लोकानु वे समझना चाहिदा है के सत्गुर वदाह जी महराज जदों के ते होर नहीं गए जदों उन्हा ने एड़ा बड़ा लड़ाई लड़न दे लई हजारा साल दे गुलामी दे संगण लाउन दे लई केवल ते केवल एक रब्दा आसरा तक या है तो फिर असी क्यों आज वो होर चूठे रब पैदा कीते होने तारती दे उते जड़े के एक दिन खतम हो जाने ने एजड़े ऐसी कथा तत बनाई फेर देन सहारे ये रहने नहीं है ए खोद किसे दे बनाई हो ये ने ये नदा आपना कुछ नहीं है तो इस करके सत्गुरूर्वदाह जी माहराजी ने ओस पावर नूँ ओस शक्ति नूँ पकड़ेया ओदा ओट आसरा सहारा लिया है जो आद सच है जुगाद सच है हैपी सच नानक होसी पी सच जिड़ी कदे मर्दी नहीं है जो सैपंग है जो अपने आप तो बनी है वैगरू जी का खालसा वैगरू जी की फते सतकार जो गुरूरूप साथ संगे जी ओ जिमे के आप जी नूँ पता ही है के गुर्दवरा सरी गुरू रवदाह जी माहराज जमालपर वाना चंडिगार रोड विखे सत्गुरू रवदाह जी माहराज जी होना दी जो शब्दां दी विचार है वो शुरू कीते गई है उना जा दे आज गौडी राग दे वेच जो शब्द है दूसरा शब्द है वो दा पहना पाठ किता जावेगा ते फिर उदी अपर अल मिल के विचार करांगे सत्नाम स्रिवाह गुरू राग गौडी रवदाह जी के पदे गौडी गौडी गौडेरी एक उंकार सत्नाम करता पुर्ख गुर परसाद मेरी संगत पोच सोच दिन राती मेरा करम कुटिलता जानम कुवाती राम गुसैन्या जी के जीवना मोहे ना वसारो मैं जान तेरा रहाओ मेरी हरो बेपत जन करो सभाई चार ना चाड़ू सरीर काल जाई कहो रविदास परू तेरी साबा भेग मिलो जन करना बिलांबा कहो रविदास परू तेरी साबा भेग मिलो जन करना बिलांबा वह गुरु जी का खालसा वह गुरु जी की फते सुतकार जो गुरुरु सासंगे जी हो आप जी ने गौडी रागदे वेच सत्गुरु रवदाह जी महराज जी दे शबदा पाठ सारवन कीता है आँवा पांसारे राण मिलके एदी विचार करिए मेरी संगत पोच सोच दिन राती मेरा कर्म को टिलता जानम कुंबाती इस सबदे वेच सत्गुरु रवदाह जी महराज फरमाउदे हन के हे अकाल प्रहुए गरु प्रमेशर मेरा रहना मेरा जो जनम है वहो बहुत ही गरीब समाज दे विच होया है मेरी जड़ी संगत है मेरा रहना बैना उठना ये नीम्या दे विच है मेरी संगत पोच गरीब लोकां दे वेच है मैं गरीब लोकां दे वेच पैदा होया गरीब समाज दे वेच पैदा होया मेरी संगत पोच सोच दिनराती और मैंनू हे हर समय सोच लगी रहे दी है मैं इस सोच बचार करता रहना है के मेरा जो जीवन है मेरा जो रहना बैना उठना वो नीविया दे नाड है तो इस करके मैं उन्ना दे बारे बेच हर समय दन रात सोच दा विचार दा रहना है के साड़ी एदन दी हालत क्यों है मेरी संगत पूछ सोच दन राती मेरा कर्म कटिलता जन मकंबाती मेरा जड़ा कमकार भी है वो कटील है नीमी पदर दा है नीमी किसम दा है मेरी संगत भी मेरा रहना सैना मेरा समाज दे बेच विचरना भी नीमिया दे नाल है ते मेरा जड़ा कर्म है जो मैं कर्म करता है वो भी कटिया किसम दा है मेरा कारम कुटलता, मैं चमडे दा काम कुटन दा, चमडा तियार करन दा, जुतियां बनावन दा काम कारता है, मेरा कारम कुटलता, जानम कुमभाती, ते मेरा ए जड़ा जीवन है, ये भी कोई चंगी किसमदा नहीं है, कुमभाती, पांती, कोई चंगी किसमदा नहीं है, मा मेरा जीवन है जो मैं जीवन बसर कर रहे हैं यह भी कोई बहुत बढ़िया किसम दा नहीं है मेरा कारम को टिलता जाने मकंभाती हुन जदू ऐसे किसम देहलातां देविच सत्गुरूर्वदाह जी महाराज रह रहे हैं तां हुन अपने समाज नू उच्चा चुकन दे लई दूज्या दे बराबर करन दे लई उननने मांदे वेच जो तांग उठी है जो उननने अपने मांदे वेच सोचया है बचारया है हुन कीदे अगे ए अर्दास किती जावे कीदा सहारा लिया जावे कीदा ओठ आसरा सहारा लिया जावे क्योंके ओस समय दे जिनने भी परच जालत तार्मसान उथे इस समाज दे लोकानू बढ़ननी सी दित्ता जान्दा ओननू दुर फिटे दूर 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 पंजा उंदे सान तां फिर खीर दे विच सतकुरूर गदाजी महराजी ने ओस अकाल पुर्ख वहगरू परमेशर दे अग्ये ही बेंती कीती ओदे अग्य आर्मसान ने जो पखंड दे नाल पर अग्ये है जिनना ने सानू चार वर्ना देविच बन्ड के शानू नीवे खड़े दे विच सत दिता है साड़े ना ये छुगा साथ करदेने, साड़े ना पेट करदेने, एस हनु अपने लवे नी लौँदे, इस करके एस हनु एसे वास्ता देविच रखना चाऊंदेने, तो मैं अखीर देविच सारे पासों सोच बचार के तेरी शर्ण देविच आया हां, इस करके महराज केंदेने, राम गुसाईयां जीके जीवना, मोहेन विसार मैं जन तेरा, हुना इते विचारन वाली गल है, के अपने समाज दे और अपने दुखांदा निप्टारा करन दे लई, और दूसरियां दे बरबर, अपने समाज नू ल्याउन दे लई, सत्गुरु जीव ते दी शर्न विच नहीं गए, जहां होर एदान यहां जीडियां मनवतां सान, जहां जोगियां दे, डेरियां ते नहीं गए, ते उन्ना ने जेकर बेंती कीती है, जह सहारा लेया है, ता उसा काल पुर्ख वहगरु परमेशर दा लेया है, मोहेन बिसारो, मैं जन त तेरा, मैं तेरा सेव कहां, मैं तेनु मानदा हां, और किसे नहीं मानदा हां, तो इस करके सत्गुरु रवदाह जी महराज जी ने, किसे इद्दा दे जो पखंडवाद दे, जो तर्मचालत रहे सन, उन्ना नो कंडम करके, उन्नो एक पास से रखके, जो अकाल पुर्ख व आंदा हां, ग्राम गुसाया, जी के जीवना, ये अकाल पुर्ख वहगरु प्रमेशर, तूहीं इस तर्ती दे जीवनों पैदा करन वाला हां, ग्राम गुसाया, जी के जीवना, ये अकाल पुर्ख वहगरु, ये गुसाई, ये तर्ती दे मालक, जीयां दे विच जो जीव जीवन जीवन तड़क रहा ओध जीवन जो देण वाला तुहीं है रामग सैन्या जीके जीवन है ओ किमें ए जीवन अकाल पर्वेहगरु प्रमेश्चर देंदा है नसी देख देंदा है कि अपन्स किसे दी उमर किन्नी है किसे दी किन्नी है जिस दिन तो आसी पैदा होए है उसे दिन तो ही साड़े अंदर एक जीवन लाओ चल रही है साड़ा डेल आटोमेटक तड़क रहा है खून नाडियां देविच आटोमेटक ही गति शील है साध्रा ख्याल भी नहीं है ज़नों सी सुत्ते भी हुने हैं सानु पताव नी कि में जो साध्रा फेफडे है जो साध्रा देल है ओ गंदा खून बाहर कड़ा है ते जो बदिया शुद्ध खून है ओ अंदर लेऊँदा है ये सारा कुछ कौन कर रहा है असी आपने आपता कर नहीं रहे क्योंकि आटामेटीक हो हो रहा है। यह ओ अकालपुरुख वहग्रू्ण जिवन जीसने अपाया है जीके जीवना है। द्राक्त ने फशूने पंची ने मनोखने इनना दी अंदर जो जीवना है चल रहा। जो तूह तॉर्द देने, फीर देने, बोल देने, पॉजी उडारियां पर देने, दराखत हरे परे, सेनो दिखाई देने, उननो फूल लग देने, उननो प्हल लग देने ये सारा जो जीवन लाव है ये उसा काल पुर्ख बहगरू परमेशर दी सारे आंदे अंदर तड़ करही है सद्गुरू उर्वदाह जी महराज कहें देने कि तू ही एना जीवन नू जीवन देन वाड़ा है मैं जान तेरा ही सेव कहां मैं होड किसे दे दारते होते नहीं जानता है क्योंकि मैं अपने समाज दे लई, अपने समाज दे दुखां दे लई, उनना दे हकां दे कारां दे लई, एक शंगर्ष शुरू करना चाहूँदा हाँ ते ओलो लड़ाई लड़न दे लई, मैं केवल ते केवल एक तेरा ही सारा तक्या है तू सी ना मैंनू बसारना, मोहे ना बसारो, मैं जन तेरा, मैं तेरा ही सेव कहां, मैं तित्तो विना होर किसे नू नहीं मांदा हां, रहाओ मेरी हरो बेपत जन करो सुभाई यह जो मैं लड़ाई लड़न जारहे हैं अपने समाज दे लइ ब्रबरत आ दी उनना दे हक्कां दी इदे विच जो आउन वाली यह रकावत हैं उनननु धूर करो मेरी हरो बेपत मेरी यह आउकड़ानू मेरे रास्ते दे विच जो मैं ऐश्गर्ष गरन जा रहे हैं। उन्हें दे वीच और वालियां। जो रुकावटण हन उन्हनु दूर करो। मेरी हरो ब्यपत जन करो सुभाईी। ते अपने सेवक दे नुक सौथा करो। अपने सेवक दे मद्द करो। अपने सेवकदी सहता करो, मेरी हरो बिपत जन करो सुभाई, चार्ण ना चाड़ूं, सरीर काल जाई अच्छे जिड़ी बिचार्ण वाली गल है, वो ए है कि आम तौर ते स्री गुरु गुरांस सह्वदे वेच चार्ण शावद बार बार आउंदा है असल वेच एच चार्ण तो पाव है कि आम तौर ते जो कथा बाचिक ने, जहोर लोक ने, वो एदे आर्थ पैरां तो कर दे हना पर असल विच ये अर्थ पैर नहीं हाना जो गुरु गुरान साहिव दे विच चारन शावदा हुदा है ये अर्थ असी पैरा तो नहीं करने हाना क्योंकि जे कर असी अर्थ पैर करांगे ता गल्त सावद होनगे तो क्योंकि गुरुबानी दे विच कहा गया के गुर्ख के चारन रिदे में तारो इदे जी असी अर्थ पैर करांगे अर्थ पैर के में रखे जा साके दे ने आज जड़े मासदे पैर ने इननों से बढ़ के अपने हर्दे देविच रखांगे नई जड़ा चर्ण शब्द अर्थ है उपदेश, सिख्या, विचार तारा ए विचार तारा ही हर्दे विच बिसाई साज जा सकती है आप मासदे पैर नहीं रखे जा सकते इस करके अपना जो चार्ण शब्द है जो सत्कुर अर्दाजी मारादी केंदे याना के चार्ण अचाडूं स्रीर काल जाई इतनी होई है के अकाल पुर्ख वहगरू जेड़ी तेरी बचार तारा है जो तेरा पदेश है जो तेरी सिख्या है ओ ओ ओ मैंने अपने मांदे बिचो नहीं छट जाँगा अकाल पुर्ख वहगरू परमेशर दे सिख्या किया बराबरी दी क्योंकि ओ सारें दा पिता है ओ जो अकाल पुर्ख वहगरू परमेशर है तू मेरा पिता तू है मेरा माता तू मेरा बंदब तू मेरा प्राता ओ एक सारे जो असी जीव रहां उनना दा मोड़ी ह उनना दा पिता है तो इस करके जो पिता है ओ कदे भी अपनी उलाद दे नाल पितकरा नहीं करदा है ओ अपनी सारी उलाद नो हमेशा ही एक निगा दे नाल देख़दा है कोई भी पिता अप प्रवारां दे विच देख लो मापयों कदे भी अपने जो बच्चे हन उन्ना दे नाल बितकरा नहीं करता है तो इसे तरह असी जो जी वहां संसार दे विच पैदा हुए उन्ना सारे आँडा मापयों का कालपुर्ख वहरू प्रमेशर है तो इसे करके सत्कुरूर उपधाजी महाराजी ने अपने समाज दी लड़ाई लड़न दे लई उसा काल पुर्ख वेहदरू परमेशर दा वोटासरा सारा तक क्या है क्योंकि वो ही है जेड़ा किसे दे नाल कोई पेदपाब नहीं करदा उदे मानविच सारे एक बराबर ने उदे लई कोई उच्चा नहीं कोई नीमा नहीं है उदे लई कोई जात पात नहीं है ना जाते ना पाते ना ताते ना माते उदे लई सब बराबरहन इस करके जिड़ा सारे नू एक निगा नाल देखदा है अवल अल्ला नूर पाया कुदर दे साब बंदे एक नूर ते सब जगो पजया कौन पले कौन मंदे मानस की जात सबे एके पहचान बोदा जो पदेश दिन्दा है जो सिख्या दिन्दा है सत्कुरू उदाह जी महराज जी ने किया क्योना इना लोकां दा खैड़ा सब के जेड़े बंदियां पाऊंदे ने ओ जेड़ा एक है उदे लड़ लगया जावे जेड़ा सारे नूर एक बराबर नगा नाल देखदा है उदे लड़ लगया जावे इसे करके सत्कुरू उदाह जी जेड़ा सारे नाल एक अल कहें दे ने के मेरी हरो बेपत जन करो सुभाई चार्न ना साटू स्रीर कल जाई हुन मैं ओ जेड़ियां साड़े समाज दे उते बचारता आमा थोपियां गें या मनू सिमर्ती दे द्वारा उच नीच दियां पेद पावदियां उननू छट दिता है मैं तेरी बचारतारा दे नाल जुड़ गया हाँ तेरे इस करके इथे चरन दा मतलब है बचारतारा चारन ना साटू हुन मैं तेरी बचारतारा नू जो बराबरता दी है जो सारे नू एक सार देखन दी है ओनु अपने मानदे विचों देलदे विचों नहीं कड़नाँ गा ओनु मैं हुन पहुत ही पीड़ी तरह अपने अंदर उस बचारतारानू बशालेया है चर्ण न चड़ूं शरीर कल जाई यह जो बरभरता दी है बचारतारा एनू मैं अपने मानदे अंदर इनना पक्की तरह बचालेया है कि पामे कोई मेरे स्रीर नू में नू कतल कर देवे मैं इस बचारता रानू ता भी नहीं छड़ाँगा क्योंकि उन्हानू पता सी कि जदों मैं अपने समाज दे लई उन्हादे हकां दी गाल करनी है सकता है इस करके सत्कुरुवदाजी महराजी ने कहा है कि अकाल पुर्ख वहगरू कि जो तेरी बचारता रा है सारे नू एक देखन दी बरबरता दी देखन दी चार न शड़ूं मैं इस बचारता रानू नहीं छड़ाँगा इदे बदले दे विच चाहे मनू पुर्वान भी होना पैजवे शहीद भी होना पैजवे मेरा स्रीर रख कतल भी हो जवे मैं इस बचारता रानू नहीं छड़ाँगा कहो रवदास परूं तेरी सांबा बेग मिलो जन करना बिलांबा क्योंकि हुन बहुत देर हो चुकी है हजारा साल हो गएने मेरा समाज जो है ए दोख पोग देनू असी अक चुके हैं असी ठक चुके हैं अईने असी ग्राद ते गए हैं होन सातों जड़े दोखने सैंड नहीं किते जा सकते मेरे कुणों ना मेरे समाज दे लोक में दा दोख देख चलिया नहीं जा सकता इस करके सद्गëरु अच्छी महराज केंदे ने कहो रवदास परूं तेरी सांबा मैं पूरी तरह तेरी शर्व इबेचा आगे हम अगले शवदादे विची भी पिछे भी अपना शवदी बिचार किती है सद्गेरु अच्छी महराज जी ने अपने समाज दे हकां दी लड़ाई लड़न दे लई कोट कीनू बनाया है किस चीज नू दे सहारे अपना ए संगार्शा रब कीता है वो सहारा लिया है रब दा अकाल पुर्ख वहगरू परमेशर दा अजो संसार दे विच तो तोरे फिर देने न केबल ते केबल वो जो अकाल पुर्ख वहगरू परमेशर है अंतर बाहर सर्व नरांतर रब रहे आप रब सोगे जो हर जगा मैंजूद है जो सद्ड़े अंदर भी है सज आड़े अंदर वो गुरू रूपदे विचे बैटा है. कि मैं असी किते जा रहे हैं सर का देउत्ते. वो सानु राष्टा दखाऊंदा है. ज ते असी जाना हूंदा है, किते मंजलते जाना हूंदा है. वो ही कहा दा है, हुन तु ऐसे पासे मुड़ जा, हुन तू ऐस पासे मुड़ जा, हुन समने लैटा आगे जाने, चाओं का आगया है, लाल बत्ती हो गई है, तू रुक जा, ते जदो हरी बत्ती होगी, असी चल पैने या, वो केड़ी चीज है, वो केड़ी शक्ती है, चारले अंदरों संकेत दिंदी है सानू, के हुन तू र अंदर जाना है, तो खबे पासे मुड़ जा, सज्जे पासे मुड़ जा, ये सारा जेडा सानू, रास्ता काउन दखांदा है, वो साड़े गुरू अंदर ही बैठा है, उसे नू ही सत्गुरू रबदाह जी ने मन्या है, वो पदेश रूप दे विच, ज्ञान रूप दे बैठा है, अपने ज्यान दे राहे ही हो सानू रास्ता समझाँदा है, वो उसे नू ही गुर्बानी दे विच, गुरू किया गया है, उसे दी ही गल सत्गुरू रबदाह जी महराज इस शब्द बैच करदे हम के काव रवदास परू तेरी सामबा बेग मिलो जान कारणाम भलामबा तो छेती तो छेती मेरे उते किर्पा करो बेग मिलो दा मतलब जल्दी हुन देर ना लाओ क्योंकि बहुत समा हो गया है सानू दोख पोग दे आनू एस जीवन दा भी कोई पता नी एक कदों खतम हो जाना है इस करके है अकाल पर वहदरू है परमेशर तुसी जल्दी करो अपने जाननू अपने सेबकनू हुन देर ना करो अपना अपदेश देवो अपनी महर मेरे उते करो अपना मेरे परयाहत मेरे सेर दे उते रखो क्योंके मैं अपने समाज दे हकां दे अदकारां दी लड़ाई लड़न जा रहा हां ते ए लड़ाई मैं तोहडे आसरे ही जतनी है इस करके समाज दे लोकानू यह समझना चाहिदा है के सत्गुरूर वदाह जी महराज जदों के ते होर नहीं गए जदों उन्हा ने एड़ा बड़ा लड़ाई लड़न दे लई हजारां सालिय दे गुलामी दे संगण लाउन दे लई केवल ते केवल एक रब्दा आसरा तक के आ है तो फिर असी क्यों आ जो होर चुठे रब पैदा कीते होने तार्ती दे होते जेडे के एक देन खत्म हो जाने ने ए जेडे ऐसी कथा तत बनाई फेर देन सहारे ये रहने नहीं है ए खोद किसे दे बनाई हो एने ए नदा आपना कुछ नहीं है तो इस करके सत्गुरूर वदाह जी माहराजी ने ओस पावर नूँ ओस शक्ति नूँ पकड़या ओदा ओट आसरा सहारा लिया है जो आद सच है जुगाद सच है हैपी सच नानक होसी पी सच जेडे कदे मर्दी नहीं है जो सैपंग है जो अपने आप तो बनी है तो इस करके ये जो उपदेश है ये जो सिख्या है ये जो शब्द है सानू इही ग्यान देंदा है के असे भी अईदर उदर दे पासे आनू शड़के जगा जगा ते पठकन दी विजाए जो साड़े कोल ही है साड़े अंदर ही रब बैठा है उदो तो सेद लेगे उदे ग्यान दे दे दिशा दे नाल चलिए जिम्योसानू समझावदा है उदे उन सार चले के अपना जीवन बसर करिए ते हजारां सालना दे जो गुलामी दे संगल ने अपना उन्ना नू उस अकालपुर्ख वहगरू दे ओट आसरे दे नाल ही ला सकते हैं क्योंकि या जो दूसरे जिड़े कथा तततता रमने उता चौँदने एद्धा ही रहन है ए जो बवास्ता और बवास्ता नू बदलना ने चौँदे उता बलके एथे ही सानू रखना चौँदने टका के रखना चौँदने भी एद्धा ही रहन जेडे नीमे ने ओ नीमे रहन जेडे उच्चे ही रहन केवल एक कालपुर्ख वहगरू परमेशरा जीदी विचारता रादे नाल असी नीमे तो उच्चे हो सकते या नीच्चों ऊच करे मेरा गोबेंद काहूं ते ना डरे जीदा ओट आसरा सहरा तक क्या है आओ समाज दे लोको जिस नू सत गुरूर्वदाह जी ने मन्निया है अपन भी सारे एद्रों उद्रों छटके अपन भी उसे नूमनिये ओदे ते ही प्रोसा रखिये अकालपुर्ख वहगरू परमेशर ते ओदे नाल ही ऐसी सारियां जो अपनियां जितना प्राब्त कर सकते हां तो एही में बेंतियां करदा हुया पुलाचों का दिमाफी चौंदा हुया रजा लेना वैगरू जी का खालसा वैगरू जी की फत्व